हेलो दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मो लाइफ सेंस 500 स्मार्ट वाच के बारे में तो यह फुल रिव्यू होगा दोस्तों वीडियो को पूरा देखी अच्छा लगे तो लाइक जरू करना चाल पर नहीं है तो सब्सक्रेब करके बेल आइकाउन भी द देखना चाहते तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले डिजाइन से तो इस वाच लुक्स जब मैं पहना हुआ हूँ तो बेसिकली जब लॉंच हुआ था दो कलर ऑप्शन में अवेलेबल थे दोस्तों बट अभी मैं देख रहा हूं तो ब्लाक की मोस्तली अवेलेबल रहता है सिल्वर कभी-कभी आता है जैसे दो दिन पहले मैं देखा था सिल्वर था बट फिर से आउटाव स्टाउक हो गया था तो ऐसे कुछ देखने में है वाच इस आउड डिस्पले तो बिल्ट क्वालिटी से स्टार् है यह एक स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा हुआ आता है विच इस नाइस यह वाच फेज मैं अब चेंज किया हूं वाच फेल्ट दूसरा वाला आता है बर्ट यह वाच फेल्ट की बात करें दोस्तों तो तो इस गूड नो इस्प्राइस फिल्स वेरी सॉलिड डिस्पले की बात करते हैं तो इसमें आप देखेंगे 1.7 इंच का डिस्प्ले मिलता है विच रेली मतलब लाज फॉर्द सेग्मेंट LCD डिस्प्ले है बट रियली लाज और यह रेजिल्यूशन की बात करें दोस्तों तो थोड़ा सा आपको पिक्सलेटेड लगेगा मतलब अगर आप फुल एजडी फोन यूस करते हैं उसके बाद यह वाला स्क्रीन देखेंगे तो थोड़ा सा लग सकता है यह वाच फेस में थोड़ा कम लगता है बट बाइड डिफॉल्ट जो आते उसमें थोड़ा जादा लगेगा थोड़ा सा जादा नहीं बट स्लाइटली पिक्सलेट लग सकता है बट ओवराल नो कंप्लेंज आप मतलब यूस्टो हो जाएंगे नेक्स्ट हम चलते हैं ब्राइटनेस की बारे में तो इदर मैं लिखा था तो देख लिया ब्राइटनेस की बारे में तो ब्राइटनेस दोस्तों इसमें सेटिंग है ठीक है ब्राइटनेस करने क पूरा setting मिलता है आप देखेंगे अभी मैं full पे रखा हूं ठीक है ठीक है अभी मैं full पे रखा हूं तो this is how full पे भाहर जाने से आपको full पे रखना होता है घर पे रखेंगे तो full पे भी रख सकते हैं and minimum पे रखेंगे तो भी आराम से दिख जाएगा बट ऑटो प्राइटनेस नहीं है तो आपको जब भी बाहर जाएंगे तो मैक्स में करना पड़ेगा तब ही clearly दिखेगा ठीक है software की बात करें तो ठीक है एगें थोड़ा सा मतलब काटोनेश मतलब जो यूआ है लिटल बिट काटोनेश काटोनेश लगता है उतना मतलब ऐड़ा प्रेफरद थोड़ा सा बेटर आईकॉन्स यूज़करते तो बेटर रहता है थोड़ा सा काटूनेश ज्यादा लगता है बैटरी पासंटेज और एक चीज है जो मैंने कर और कोई भी watch face में select करूं तो आप देखिए खाली ऐसे icon दिखाता है percentage दिखाता है जाधा तर मतलब almost 95% watch faces में यह नम मतलब जो battery percentage रहता है वो दिखाता है नहीं सम्तिंग स्टेंज accuracy की बात करें दोस्तों तो this is where I felt they need to work क्योंकि यह sensors तो बहुत जारा दिख रहा है बट एक चीज मैंने notice कि accuracy के मामले में थोड़ा सा उतना मतलब accurate नहीं है और एक चीज मैंने notice कि इसको मैं table पर रखकर अगर सभी sensors स्टार्ट करूं जैसे heart rate BP SPO2 सबका ही reading दिखा रहा है I don't know what's maybe it's some software issue but क्यों पता नहीं जस्ट टेबल पर रखने से भी यह reading लेही रहा है which was surprising एक और चीज मैंने देखा सेंस मतलब सेंस तो कर रहा है क्योंकि मैं देखा दो तीन लोग वो pen के देखने को बला कि एक ही value दिखा रहा है कि बट नहीं सबका अलग-अलग value दिखाता है बट accuracy के मामले में थोड़ा सा उतना accurate तो नहीं है दोस्तो वेक अप feature की बात करें तो again little bit slow मतलब आप ऐसे रखेंगे तो कभी-कभी fast हो जाएगा कभी-कभी नहीं होगा आपको थोड़ा सा हाथ ही लाग कर on करना पड़ेगा तो वेक अप feature also needs improvement आपकी बात करें तो दिखने में ठीक ठाक है अगें little bit cartoonish बट आप पूरा functions easily काम करता है so no issues connectivity में भी कोई issue नहीं था Bluetooth connect करके रखने से कभी disconnect नहीं हो रहा था so that was a good thing Bluetooth calling की बात करें दोस्तों which is the main highlight of this smart watch तो कहां से Bluetooth Bluetooth का speaker अगर आप देखे दोस्तों तो this is where the speaker is and this is where the microphone is इस तरफ रहेगा microphone तो आप ऐसे रखेंगे तो बात कर सकते है Bluetooth calling works nicely एक चीज़े आपको आपका mobile मतलब setup करने के समय सभी मतलब permissions allow करना पड़ेगा तभी यह properly काम करेगा मैंने first time setup का भी वीडियो बनाया अगर आप देखना चाहते तो वह भी देख सकते वीडियो लिंक description में रहेगा तो Bluetooth calling कोई issues नहीं था एक चीज़े पास रखेंगे तो आपका voice जादा बेटर लौड आएगा दूर रखेंगे तो थोड़ा कम हो जाएगा volume but no issues आराम से आप बात कर सकते है speaker till 75% volume very clear and loud 100% पर रखेंगे तो yes crack होता है मैंने देखा है किसी के साथ बात करेंगे थोड़ा सा cracking definitely होता है speaker में till 75% very clear and loud अभी total चलते है price कितना में मिलेगा भी 4500 मिल रहा है दोस्तों and in this 5000 range Bluetooth calling is unknown of okay Bluetooth calling आपको किसी भी smartwatch में मिलेगा ही नहीं और मुझे पता है आप मेंसे बहुत लोग है जो यह Bluetooth calling बहुत जादे important है मतलब एक अच्छा सा एक feature है जो आप ऐसे करके रखे है तो phone records भी दिखाता है तो उससे भी call कर सकते है तो मतलब यह Bluetooth calling feature बहुत अच्छा लगा मुझे something unique किया है तो overall दोस्तों at 4500 क्यों आपको खरीदना चाहिए यह number one build quality बहुत अच्छा है Bluetooth calling है which is one of the main highlight and बहुत सारे features दिये है ठीक है accuracy is not that high but अगर आपको Bluetooth calling एक अच्छा दिखने वाला watch चाहिए and good build quality चाहिए then this is the right choice for you मैं तो use करो 5 दिनों से कोई complaints नहीं है अच्छा से काम कर रहा है जो भी है और एक चीज जो मैं add करना चाहूंगा heart rate tracking is continuous sleep tracking की बात करें तो वो भी उतना accurate नहीं है अप्रॉक्सिमेट आइडिया दे देगा SPO2 आपको एवरी टाइम मतलब चेक करना है तो स्टार्ट करना पड़ेगा continuous tracking नहीं है उसके बाद BP भी continuous tracking नहीं है तो यह सब तो आपको मतलब जबी भी चेक करना है आपको क्लिक करके on करना पड़ेगा only heart rate tracking is continuous and sleep tracking भी automatic होता है तो overall यही था दोस्तों रिव्यू अगर आप इसे खरीदने में तो लिंक आपको description and comment section मिल जाएगा वीडियो कर इंफर्मिटी लगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर देना चाल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकान भी दबादीजिए मुझे इस्टागर में फॉलो कीजिए at the rate rcmedia house आज के लिए इतनी